So hello guys, hi, welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, ये वीडियो आपको मिलने जा रहा है चार सितंबर को, और चार सितंबर एक बहुत ख़ास दिन है मेरी ज़िंदगी का, क्योंकि आज ही के दिन मैं इस धरती पर आई थी, है ना। तो मेरा बर्थडे है। मैं चाहती हूँ आप सब लोग मुझे अपनी दुआएं दें, अपनी ब्लेसिंग्स दें, अपना प्यार दें, और इसी तरह से आपका और हमारा प्यार बना रहे, इसी तरह से हमारा साथ बना रहे। मेरी सारी सोल फैमिली को आज के दिन मैं ब्लेस करती हूँ। आप सब लोगों के जीवन में हर प्रकार की खुशियाँ, हर प्रकार की अबंडेंस और सारे जहान की खुशियाँ आपको मिल जाएं, आपको सारे जहान का प्यार मिल जाए। तो दोस्तों, एक दूसरे का हाथ पकड़ के ही आगे बढ़ा जाता है। तो जैसे आपको पता है कि अभी नाइन नाइन PORTAL ओपन है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें जो आपको मिलने जा रही हैं, उससे पहले जो साइकिल एंड हो रहे हैं, ठीक है। तो आप क्या-क्या अपनी लाइफ में इस PORTAL के दौरान या इस PORTAL के बाद मैनिफेस्ट कर पाएंगे, कौन से बिगेस्ट ट्रांसफॉर्मेशन या कौन से बिगेस्ट चेंजेस आप इस PORTAL के बाद देख पाएंगे अपने जीवन में, उसी के बारे में आज मैं देखना चाहती थी। एनर्जीज क्या है आपके लिए, जो कुछ भी एनर्जी निकल के आई वो मैं आपको यहाँ पर बताने जा रही हूँ कि इस नाइन नाइन PORTAL आपके लिए कौन सी अबंडेंस के दरवाजे खोलने जा रहा है, कौन सी खुशियों के दरवाजे खोलने जा रहा है और आपको किस प्रकार से ये नाइन नाइन PORTAL फुलफिलमेंट देने जा रहा है। तो चलिए देखिए, सबसे पहली बात जो है वो ये है कि आपको भी पता है कि पास्ट कुछ दिनों से या कुछ वक्त से बहुत ज़्यादा एनर्जी क्लींजिंग हुई है, बहुत ज़्यादा ही एनर्जी क्लींज हुई है। और मतलब हम ये कह सकते हैं कि एक तरह से बहुत नेक्स्ट लेवल हीलिंग हुई है आप लोगों की, और रुकी हुई ब्लेसिंग्स के द्वार जो है ना वो आपके लिए खुलने जा रहे हैं। आपके लिए जो ब्लेसिंग्स अभी तक के लिए रुकी हुई थी और आपको बहुत इंतज़ार था जीवन में जिन चीज़ों का, जिन खुशियों का, वो आपके लिए मैनिफेस्ट होने जा रहे हैं। वो सारे दरवाजे आपके लिए खुलने जा रहे हैं। आपके ऊपर एक तरह से धन वर्षा होने वाली है, ठीक है। और जब मैं बोल रही हूँ आपको कि धन वर्षा, तो लिटरली धन वर्षा, आप चकित हो जाने वाले हो कि मतलब ऐसा आपने कभी सोचा भी नहीं था, है ना। जिस लेवल की अबंडेंस, जिस लेवल का धन दौलत आप अट्रैक्ट करने वाले हो अपनी साइड अबंडेंस, एक बहुत ना प्रॉस्पेरिटी वाली एनर्जी है, प्रॉस्परस एनर्जी है। अबंडेंस क्या है? अबंडेंस माइंडसेट, अबंडेंस माइंडसेट रखना जब आप स्टार्ट करेंगे तो जीवन के हर क्षेत्र में आपको अबंडेंस दिखनी शुरू हो जाएगी। अबंडेंस क्या है? हर व्यक्ति के लिए अबंडेंस के डेफिनेशन अलग है। किसी के लिए खुशियाँ तो किसी के लिए दौलत, किसी के लिए पैसा तो किसी के लिए सक्सेस। अबंडेंस जो कुछ भी आप अपनी लाइफ में सीधे राह पर रहते हुए, अच्छे और सीधे रास्ते पर चलते हुए आपने अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करने की कोशिश की है, हर वो अबंडेंस आपको अट्रैक्ट होने वाली है आपकी तरफ। ठीक है, तो आपके ऊपर मैं तो ये कहूँगी कि बहुत ज़्यादा मनी मैटर्स जो हैं वो बहुत सारे आपके रिजॉल्व होकर आपको बहुत सारी अबंडेंस मिलने वाली है इस जगह पर। ठीक है, देखिए ये जो प्रिडिक्शंस होती है ना, ये सही भी साबित होती हैं कि आ, कल ही जैसे मेरी एक क्लाइंट है, उन्होंने कल सेशन लिया था, कल रीडिंग बुक की थी और आ, उन्होंने इसलिए रीडिंग बुक की थी, उन्होंने मुझे बताया लास्ट ईयर उन्होंने मुझसे प्रिडिक्शन ली थी और अबंडेंस के लिए आ, क्या मतलब वो अट्रैक्ट करने वाली हैं करियर वाइज, जॉब वाइज अपनी लाइफ में, उस बारे में उन्होंने रीडिंग थी उनकी। और उस वक्त पर मैंने उनके लिए अबंडेंस प्रिडिक्ट की थी लास्ट ईयर और कल ही उन्होंने मुझसे रीडिंग ली और उन्होंने बताया, क्लेम किया कि हाँ, और ये जो लास्ट रीडिंग थी वो उनके लिए बहुत अच्छी साबित हुई, बहुत उनको मैनिफेस्ट हुई है। उनके जो पास्ट सैलरी थी और अभी की सैलरी उसमें एक अच्छा खासा डिफरेंस उन्होंने मैनिफेस्ट किया, बहुत अच्छा, मतलब बहुत अच्छा जब मैं कह रही हूँ तो सच में ही बहुत ज़्यादा है ना। तो उनको सक्सेस मैनिफेस्ट हुई है। तो जो ट्रस्ट करता है ना, उन्होंने बोला कि दी मैंने आपकी रीडिंग पर पूरी तरह से यकीन किया और सच में देखिए आप, मेरे लिए चीज़ें वर्क कर रही हैं। और ये बहुत एक अच्छी बात है कि किसी का अच्छा होता है तो अपने आप को एक दिली खुशी मिलती है। मुझे बहुत खुशी हुई उनकी बात सुनकर। मैं चाहती हूँ कि मेरी सारी सोल फैमिली को इसी प्रकार से सारे काम बनते चले जाएं। अनटिल एंड अनलेस देखिए हमारा इंटेंशन ख़राब ना हो ना, तो आज नहीं तो कल हमको सब कुछ मिल ही जाता है, हैं। जहाँ कहीं पर भी आपको रोकने की, आपको स्टक करने की कोशिश की थी, हर उस जगह से आप आज नहीं तो कल निकल जाओगे। कुछ भी इस दुनिया में कुछ भी परमानेंट नहीं है। इसलिए बोलते हैं ना, जब सक्सेस हो तो बहुत ज़्यादा घमंड नहीं करना, और जब आप दुखी हैं तो बहुत ज़्यादा दुख नहीं मनाना। दुख की एनर्जी में रहोगे तो और दुख अट्रैक्ट करोगे, खुशी की एनर्जी में रहोगे तो उतना ही आप हाई वाइब्रेशन अट्रैक्ट करोगे और हाईली सक्सेस आप अचीव कर पाओगे। ठीक है, तो कामयाबी की सीढ़ियों पर आप लोग कदम रख चुके हो और अब सिर्फ और सिर्फ जो रास्ता जाता है वो आगे की तरफ जाता है। वैसे भी देखिए, जो लोग डिवाइन जर्नी में होते हैं ना, हमें लगता है कि हम स्लो हैं या हम दुनिया से पीछे हैं या दुनिया हमसे आगे निकल गई है, ठीक है। बहुत बारी तो ऐसी भी शिकायत होती है लोगों की कि मतलब हमने क्या पाया इस ट्विन फ्लेम जर्नी में या डिवाइन जर्नी में या स्पिरिचुअल जर्नी में। देखिए, slow and steady wins the race, है ना। एकदम दौड़ना वाला, एकदम भागने वाला, वो उसका जो एक होगा, और एक जो अपनी राह चलते हुए सही तरीकों को अपनाते हुए जो दोस्तों आगे बढ़ता है ना, उस व्यक्ति की सक्सेस का मुकाबला ना नहीं कर सकते। मक्कारी से चलने वाले लोग आपकी सक्सेस का मुकाबला कभी नहीं करना चाहते, सॉरी कर सकते। और अगर मान लीजिए उन्होंने सक्सेस अर्जित भी की तो शॉर्ट टर्म सर्कस, सॉरी मुझे क्या हो रहा है, मेरी बहुत टंग स्लिप हो रही है, शॉर्ट टर्म रहेगी उनकी वो सक्सेस। और सच बात है, वर्ड भी सही निकला उनका वो सर्कस <laughs> गलती से सर्कस बोल दिया, बट वो सर्कस ही होता है उनका, उनका पूरा जीवन ही एक सर्कस ही है, ड्रामा ही है, ठीक है। तो जिस किसी ने भी आपके लिए कामयाबी के द्वार बंद करने की कोशिश की थी, रोकने की कोशिश की थी, वैसे लोग आपको आप पाओगे कि धीरे धीरे आपकी लाइफ से रिमूव हो चुके हैं और सिर्फ और सिर्फ अब एक ही रास्ता आपके लिए बचा है जो आपको आगे की तरफ लेकर चलता है, आपको आगे बढ़ाता है, ठीक है। तो आप में से जो कोई भी लोग जो हैं वो अपने जॉब को, कैरियर को लेकर परेशान है, कोई अपॉर्चुनिटी मिलने को लेकर परेशान है, तो आपको मैं बता दूँ कि आपकी परेशानी दूर होने वाली है, ठीक है। अगर आपने कोई डिसीज़न लिया है इस पास कुछ वक्त में, ऐसा कोई डिसीज़न आपने लिया है जिस पर आपको थोड़ा भी डर लग रहा है या शक हो रहा है, या मतलब आगे चल के ऑब्वियसली कोई डिसीज़न लेते हैं आप तो आपको एक लगता है कि आगे चल के क्या होगा, क्या मैं ठीक जा रहा हूँ, जा रही हूँ। तो जहाँ कहीं पर भी आपने एक मतलब मुझे जो दिख रहा है वो दिख रहा है कि एक हार्ड डिसीज़न लिया आपने, एक डिफ़िकल्ट डिसीज़न था ये, ये ना, ये फैसला आपके लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट रहा होगा। और पास्ट में कई बार ना आपने ये फैसला लेने की कोशिश की थी, लेकिन आपने वो फिर रिजेक्ट कर दिया किन्हीं कारणों की वजह से, ठीक है। बट इस टाइम आपने जी कड़ा करके बहुत मतलब बहुत ज़्यादा अपने आप को प्रिपेयर करके ये आ, फैसला लिया है, ये डिसीज़न लिया है। और मैं आपको बताऊँ, ये डिसीज़न आपका बिल्कुल सही साबित होने वाला है। कहीं पर भी जहाँ पर आप अपनी लाइफ में जस्टिस चाहते हैं, या आपका अगर कोई केस है, या किसी ने आपको किसी तरह से जाल में फंसाने की कोशिश की है, कोई ट्रैप में फंसाने की कोशिश की है, हर उस जगह पे आप छूट रहे हो, ठीक है, आप निकल रहे हो। और जस्टिस जो है ना वो आपके फेवर में होने जा रहा है, क्योंकि मक्कारी की तो अब कोई जगह ही नहीं है। अब जो वक्त आ रहा है ना, ये ट्वेंटी ट्वेंटी फोर जो चल रहा है और अभी ट्वेंटी फाइव जो आ रहा है, अपने सारे लक्षण शो कर चुका है। किसी भी प्रकार के धोखे की गुंजाइश अब नहीं है, मक्कारी की गुंजाइश अब नहीं है। लोग सी थ्रू कर सकते हैं, लोग देख सकते हैं आर पार, ठीक है। एक मैं ये कहूँगी कि चाहे स्पिरिचुअल जर्नी है, चाहे दूसरे लोग हैं ना, बट ये एक बहुत अच्छी बात हो रही है कि कहीं ना कहीं थर्ड आई जो है ना, वो मतलब लोगों को एक इंट्यूटिवली चीज़ें पता लग रही हैं, मतलब एक अंडरस्टैंडिंग आ रही है लोगों को, ठीक है ना। तो डम्ब डिसीज़न आपने नहीं लिया तो डम्ब डिसीज़न वो प्रूव भी नहीं होगा। आपका डिसीज़न बहुत वाइज प्रूव होगा, बहुत समझदारी भरा प्रूव होगा, इंटेलिजेंट प्रूव होगा। और जो कुछ भी चीज़ आप अपनी राह में करने जा रहे हो, हर उस जगह पर आपके रास्ते में जो भी ऑब्स्टेकल आना चाहती है, वो ऑब्स्टेकल आपके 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 मतलब एक कहते हैं ना, आप चल रहे हो और अगर कोई ऑब्स्टेकल है तो खुद ही साइड में हट जाएगी, ठीक है, खुद ही आपका रास्ता छोड़ देंगे, क्योंकि ये डिवाइन करवा रहे हैं, भाई हटो रास्ते से हटो, बहुत हुआ, ठीक है। तो लाइफ में जिसने भी आपके ऊपर चीज़ें की थी, ऑब्स्टेकल डालने के लिए आपके ऊपर ब्लैक मैजिक किया गया, आपके ऊपर अगर इविल स्पेल भी किया गया या कोई नेगेटिविटी आपके ऊपर थ्रो की गई, बार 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 डाला गया, आपको बार बार उन साइकिल्स में खींचा गया, वहाँ पर तो आपको बहुत ज़्यादा डेफिनेटली राहत मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा कर्मा जो है ना वापस ऐसे लोगों की तरफ बैकफायर हुआ है जो दूसरों का गलत करके अपना भला, स्वयं का भला करना कोई मतलब उसमें कोई गलती नहीं है स्वयं का भला करना, लेकिन उसके चक्कर में दूसरे का इतना बुरा कर देना है ना, वो गलत है। वो कहीं से भी डिवाइन उसको बिल्कुल वो नहीं करते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल उसको जस्टिफाई नहीं करते डिवाइन। और जब डिवाइन जस्टिस होता है ना, तो उसके बाद आप लाख चालाकी लगा लो, अब कार्मिक एनर्जी लाख चालाकी लगा लें आपके जीवन में, कुछ करके बता दें, वो किसी भी तरह का हार्म आपको करके बता दें। वो वक्त गए जब वो लोग अपना चालबाजियों के चक्कर चला लिया करते थे, ठीक है। वो कुछ वक्त थे डिवाइन उनको बार-बार मौका दे रहे थे सुधरने का, लेकिन इन लोगों ने ना सुधरने की कोशिश ही नहीं की, प्रयास ही नहीं किया। इन्होंने तो ये समझा कि उनके गलत कामों को डिवाइन जस्टिफाई कर रहे हैं। भाई डिवाइन खुद आ, मतलब तुम कोई स्पेशल हो तो डिवाइन तुमको तो पाप में भी सपोर्ट कर रहे हैं, तुम्हारे पापों में भी फेवर कर रहे हैं। और एक जो डिवाइन सोल जिसको तुम, जिसने तुम्हारा कुछ भी कभी नहीं बिगाड़ा, कुछ भी कभी ख़राब नहीं किया, उसको तुम सताते चले गए, सताते चले गए। और उस जगह पर कितनी मूर्खता है ये सोचना कि डिवाइन आपको आ, मतलब तुम लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, नेगेटिव पीपल को सपोर्ट कर रहे हैं, नेगेटिविटी को सपोर्ट कर रहे हैं। इन लोग को इतना घमंड होता है, ठीक है। तो जैसे बताऊँ कितना घमंड होता है। देखिए मेरा जो कार्मिक था ना वो जो भी चाल चलते जो भी चाल चलते और कुछ ऐसा था देखिए मैं तो यही कहती हूँ आज की तारीख में जब मैं सोचती हूँ तो वो ट्रैप में जो मुझे ले लेता था मेरा जो था वो ज़्यादा फिज़िकल अब्यूज़ भी चलता था लेकिन मेंटल अब्यूज़ ज़्यादा चलता था तो एक ऐसे ट्रैप में फंसाना जैसे मान लीजिए कि उसका और मेरा फाइट हुआ ना और गलती उसकी है तो कुछ ऐसा होता था उसकी कन्विंसिंग पावर को वो ऐसे ही यूज़ करता था कि आ, वही गलत होते हुए भी वही तो सबको फ़ोन भी कर दे, ठीक है, वही सबको एक्सप्लेन भी कर दे। अब आपको पता है कि जब कोई भी इंसान एक्सप्लेन करेगा तो वो अपनी गलती की बजाय सामने वाले की गलती बताएगा, ठीक है। तो उस पूरी गलती को मुझ पर प्रोजेक्ट करके, और कुछ ऐसा होता था पता नहीं मैं चीखते चीख चीख के भी बोलूँ तो मेरा कोई यकीन ही नहीं करता था, जबकि उसका सब यकीन कर लेते थे, ठीक है। आज तो मैं यही मानती हूँ कि वो ट्रैप था, वो मेरे कर्मा थे, ठीक है, उस ट्रैप में फंसना। तो क्या होता है ना, उससे ना उसका ईगो बहुत बढ़ता था। मैंने तो अपने कार्मिक का बिल्कुल देखा है ये वाला फेज़, तो उसका ना ईगो बहुत बढ़ता था, क्योंकि उसको हर बार ये लगता था जैसे गलत भी उसी ने कर दिया और फिर झूठ भी सबको बोल दिया और सबने उसके झूठ पर यकीन भी कर लिया, तो उसको लगता था कहीं ना कहीं ना भगवान उसको सपोर्ट करते हैं, डिवाइन उसको सपोर्ट करते हैं, और मेरी बात जहाँ कोई सुन नहीं रहा, जहाँ कोई समझने की कोशिश नहीं कर रहा, तो इट मीन्स मैं कितने ही कुछ भी कर लूँ, मेरे साथ कोई भगवान कोई ईश्वर नहीं है। तो आपको पता है मेरा कार्मिक मुझे मुंह पर बोला करता था ये बात कि तू बड़ी शिव भक्त है ना, तुम बड़ी शिव भक्त हो, ठीक है, तो तुम महादेव की इतनी, तुम करो लाख पूजा अर्चना, बोला मेरी शक्तियाँ, सोच के देखिए उस व्यक्ति के घमंड का लेवल, ये लिटरली उसके शब्द होते थे कि मैं एक मिनट में एक नज़र डाल दूँ ना तुझ पर तो तुझे खड़ा खड़ा भस्म कर सकता हूँ मैं, इतनी पावर है मेरी, इतनी शक्तियाँ मैं, वो उसकी दुर्बुद्धि उससे बुलवा रही थी, ठीक है। तो उसे लगता था कि जो ट्रैप वो बुनता है उसको कर्मों का गेम तो पता नहीं है कि जब तक भुगतना है तभी तक मैं भुगत रही हूँ, ठीक है, मेरा लिखा था वो भुगतना। वो व्यक्ति ये सोचता था कि वो विजेता है, वो विश्व विजेता समझता था अपने आप को। मतलब आप सोच के देखिए कि और ईगो बूस्ट क्यों नहीं होगी उस इंसान की, गलत भी मैंने ही कर दिया और सबको जो कुछ भी बोला सबने चुपचाप मान भी लिया, उल्टा डांट भी इसी को पड़वा दी, कोसने भी इसी को मिल गए, है ना, ताने कोसने कर्स भी इसी को मिल गए, ठीक है। लिटरली उसके समझाने पर मुझे लोग ये तक कह दिया करता था कि तेरे जैसी को तो मर जाना चाहिए, तू जी किस लिए रही है, तू है ही किस लिए।
ठीक है, तूने इसको इतना तंग किया हुआ है। लिटरली मेरा कोई पक्ष भी नहीं सुनता था। जब कर्मा, कर्म का चक्र चलता है ना, जब तक मेरे साथ चल रहा था तब तक इस लेवल पर होती है चीज़ें। अब मैं बोलने के लिए मुँह खोलूँ ना तो मेरे अपने ही मेरी बात सुनने से इनकार कर दें कि तुझे तो मर जाना चाहिए, तो तूने देख कितना परेशान करके रखा हुआ है इसको। और मैं बोलती थी कि अरे बाबा, आप किसी का सुन रहे हैं तो दोनों का पक्ष तो सुनिए। नहीं, जो उसने कह दिया वो सत्य है, ठीक है। तो मैं आपको ये चीज़ इसलिए बता रही हूँ कि ईगो बूस्ट होते होते बाद बाद में वो व्यक्ति मुँह पर इतनी बड़ी बात बोल दिया करता था कि मुझमें इतनी पावर्स हैं, इतनी शक्तियाँ हैं कि मैं तो खुद शिव हूँ, मैं इस धरती पे शिव हूँ, मैं खड़ा खड़ा भस्म कर सकता हूँ। ये उसके लिटरली शब्द थे। और मेरे टॉर्चर को बढ़ाने के लिए, जैसे मानिए मैं शिव भक्त हूँ, है ना, अब आप खुद सोच के देखिए कि उस व्यक्ति को आप कैसे टॉर्चर कर रहे हैं जो उसके इष्ट देव हैं, जिनसे वो बहुत प्रेम करता है व्यक्ति, ठीक है, जो उसके लिए दयालु हैं, उसके लिए प्रेम का स्वरूप हैं, उसके मेरे लिए तो मेरे महादेव ही दया का स्वरूप है, प्रेम का स्वरूप है, है ना, सब कुछ है मेरे लिए मेरे महादेव। तो लिटरली इस व्यक्ति के, ये व्यक्ति और इसके फ्रेंड्स लोग हैं ना, वो मुझे ट्रिगर करने के लिए, ठीक है। अब आप सोच के देखिए कि जो व्यक्ति, मतलब आप बहुत अपने इष्ट देव के भक्त हैं और बहुत प्रेम है आप, आपको अपने इष्ट देव से, लेकिन जो व्यक्ति आपको टॉर्चर करता है बहुत बुरी तरह, बहुत बुरी तरह टॉर्चर करता है और कमियों, कमियों का भंडार है जो व्यक्ति, लिटरली उसके दोस्त लोग वो, वो कहलवाता था इस तरह का, और उसके दोस्त बोलते थे कि ये जो कि अरे मुझे बोला करते थे कि अरे तुम क्या शिव जी की पूजा करती हो, तुम क्या शिव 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 करती हो, इस व्यक्ति को तुम पहचान ही नहीं पाई, ये व्यक्ति है ना धरती पर शिव का रूप है, ये व्यक्ति, इसकी शक्तियाँ अपार हैं, ये इसे करना है तो इसकी पूजा करो। अब आप सोच के देखिए कि जिस व्यक्ति ने मेरा जीना हराम किया हुआ है उसको मेरे इष्ट देव के बराबर लगाया जाता था ताकि मैं ट्रिगर हूँ। और सच बात है, वो वक्त भी ऐसे थे कि मैं कलपती भी थी, मुझे मुझे गुस्सा आ भी जाता था, मुझे बुरा लग भी जाता था, तो मुझे वो ट्रिगर, वो टॉर्चर बढ़ाया जाता था मेरे लिए, ठीक है। तो जो लोग इस टाइप की चीज़ें करते हैं वो लोग अपने जीतने की उम्मीद कर सकते हैं, ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस नहीं तो और क्या है, ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस है, ठीक है। ऐसे लोगों को डिवाइन क्यों जस्टिफाई करेंगे, ऐसे लोगों को डिवाइन क्यों सपोर्ट करेंगे कि हाँ हाँ तुम सताओ हम तुम्हारे साथ हैं, है ना। ऐसा हो सकता है कि ऐसा नहीं हो सकता, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है।
आपके लिए बहुत सारी चीज़ें सुधर रही हैं। जिस किसी ने आपकी लाइफ में चीज़ें ख़राब करने की कोशिश की, वो चीज़ें ठीक हो रही हैं, ठीक है। रिश्ते सुधरेंगे आपके। जहाँ कहीं भी जिसने मैनिपुलेट किया था ना आपके आपके प्रति, वहाँ पर आपके रिश्ते ठीक होना, ठीक है। बहुत आपको लोगों से कट ऑफ किया गया, दूर किया गया, वहाँ पे हर उस जगह पर आपका रिश्ता ठीक होना, आपका आपके, आप पर लोगों का ट्रस्ट बढ़ना, आपकी बात का लोग यकीन करेंगे। जैसा मैंने पहले बताया ना, जब तक आप कार्मिक ट्रैप में होते हैं, जब तक वो कर्मा आपको भोगना होता है, तो ऐसा होता है आप बेगुनाह होते हुए भी लोग आपकी बात ही सुनने को राजी नहीं है। मेरे साथ तो लिटरली होता था, मेरा पक्ष तो कोई सुनता ही नहीं था, मेरे पे बरस पड़ते थे उसकी बातें सुनकर सब लोग। सब लोग एक तरफा फैसला दे देते थे कि ये सही है, तू गलत है। और हर बार ऐसे इंसिडेंट के बाद वो व्यक्ति अपना टॉर्चर का लेवल और बढ़ा देता था, क्योंकि उसको ऐसा लगता था कि वो तो मतलब क्या ही बोले, मतलब मतलब वो कुछ भी कर सकता है, वो कुछ भी कर ले, ठीक है। कभी मैं ना आपको अपने, अगर आप लोग सुनना चाहेंगे तो मुझे बताना कमेंट बॉक्स में, बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हुई ना एक्सट्रीम पे जाके और कहानी कैसे चली, कभी बताऊंगी आपको। और उसके बाद जब आप ठान लेते हो कि आप रिलीज़ करना चाहते हो, तो डिवाइन कैसे आपको प्रोटेक्ट और हेल्प करते हैं, मेरे अपने खुद के एग्जाम्पल्स के थ्रू मैं आपको समझाऊंगी, बताऊंगी मैं आपको। अगर आप सुनने के इच्छुक हुए तो मुझे बताइएगा ज़रूर, ठीक है। तो आपके ऊपर ना लोगों का, जो पहले लोग आपको जैसे ट्रस्ट नहीं करते थे, आपको इग्नोर करते थे, है ना, आप ये चीज़ नोटिस कर रहे होंगे सडनली ना धीरे धीरे लोग आपकी तरफ पॉजिटिव हो रहे हैं, मतलब आपकी बात सुनना पसंद कर रहे हैं, आपको समझना चालू कर रहे हैं, ठीक है। पहले से ज़्यादा आपके प्रति जो है ना पॉजिटिव हो रहे हैं लोग, पहले से ज़्यादा आपकी, अब आपकी बात सुनते होंगे लोग, मतलब आपका पक्ष भी सुनते हैं अब आपको। क्योंकि देखिए एक तो ये चीज़ है कि एक तो आपका कर्मा हील हो चुका है वहाँ पर, दूसरी बात यह है कि बहुत ज़्यादा सोल फैमिली में ना बहुत ज़्यादा अब लोगों का थ्रोट चक्रा बहुत हील हो चुका है, पूरी तरह से ठीक हो चुका है, है ना, हील हो चुका है। अब ऐसा सीन है कि आप पहले जैसे बात करते थे ना तो आप एक्सप्लेन नहीं कर पाते थे, क्योंकि वो जो आपको जो सहना है कर्मा, जो आपका कर्मा है वो आपको उस स्टेज पे आने नहीं चाह देता था कि आप ठीक से अपनी बात को कन्वे कर पाओ। जब आप कन्वे भी करना चाहते होंगे ना, लोग ही आपको कंफ्यूज जैसा समझ लेते होंगे। अब जब आपका थ्रोट चक्रा हील हो गया, आपका कर्मा भी इस जगह पे हील हो गया, तो आप ज़्यादा स्पष्टता से अपनी बात रख पाते हो। आप पाओगे अब जैसे आप कुछ चीज़ बोलोगे, समझाओगे तो लोग आपको नोटिस करते हैं, लोग आपकी बात को मानते भी हैं, समझते भी हैं।
ठीक है, और समझा भी पाओगे आप। आपके लिए ऐसी एबिलिटीज़ हैं आपके पास, आपके पास लोग हेल्प के लिए आ सकते हैं। आप जो उन्हें समझाएँगे, जो उन्हें बताएँगे, लोग मानेंगे, लिटरली फॉलो करेंगे और आपकी एनर्जी और ज़्यादा और ज़्यादा लोगों को जो शायद कहीं ना कहीं आप ही की तरह ट्रैप में फंसे हुए हैं, जो परेशान हैं अपने जीवन में, अपने जीवन में चीज़ें फेस कर रहे हैं, वो लोग ना कहीं ना कहीं आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, ताकि उनको मतलब एक ऐसा खुद से ये डिवाइनली गाइडेड चीज़ें होंगी कि उनको लगेगा कि आपके पास हो सकता है उनकी चीज़ों का सॉल्यूशन है। लोगों ने आपको देखा है ना, देखिए अंधे तो कोई भी नहीं होते हैं ना, बस वो होता है कि जब तक हमारा कर्मा है तब तक वो चीज़ें हमें भोगने रहती हैं और हमने चुपचाप भोग ली, तो अभी हम कर्म मुक्त हैं, अभी हम कर्म मुक्त हैं तो अब हम आगे अपना पर्पस करेंगे। पर्पस क्या हुआ भाई? तो देखिए आपका सोल पर्पस जो होता है ना, वो आपके जीवन से बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ होता है। जो परिस्थितियाँ, जो चीज़ें आपने फेस की होती है ना, वैसी ही चीज़ें आपको मिलती हैं आगे चल के सोल पर्पस में। अधिकतर केसेस में यही होता है, वैसी चीज़ें आपको मिलती हैं, ठीक है। तो दो तरह से आपके सोल पर्पस सामने आता है, दो तरह से आता है, बताती हूँ कैसे। एक तो होता है ना, आपने जो कार्मिक अपनी यात्रा के थ्रू जो चीज़ें अपनी लाइफ में फेस कर ली, समझिए आपने एक डिस्टॉर्टेड फैमिली को फेस कर लिया, तो आप कोई आपके पास अगर अब अगर सॉल्यूशन के लिए आएगा ना, आप उसको बहुत इजीली समझा सकते हो। आप पहले तो उसको अंडरस्टैंड कर पाओगे उसकी परिस्थिति को। देखिए मैं इसको थोड़ा सा समझाती हूँ आपको, है ना। नॉर्मली क्या होता है कि कार्मिक पेरेंट्स हो हैं, मैं, मैं बस एक एग्जांपल दे रही हूँ आपको, ठीक है। मान लीजिए कार्मिक पेरेंट्स हैं, तो नॉर्मली थ्री डी में जो लोग होते हैं, जो सो कॉल्ड उनके हारमोनियस रिश्ते होते हैं आपस में, है ना। अभी जो डिवाइन सोल्स होती हैं उनको तो डिस्टॉर्टेड फैमिलीज मिलती हैं। तो अगर मान लीजिए कि आप किसी ऐसे इंसान को जिसने वो चीज़ देखी ही नहीं है अपनी लाइफ में, है ना, तो वो वंडर करेगा कि अरे यार ऐसा कैसे हो सकता है, पेरेंट्स ऐसे कैसे हो सकते हैं, घर वाले, वो तो तुम्हारा भाई है, वो तुमको समझ नहीं आ रहा, वो तुमको लेके कैसे हो सकता है ऐसे, पता नहीं ऐसे क्या। और सच बात यह है कि दिल में वो लोग ये सोच रहे होते हैं कि भाई ये एज अ बेटा बेटी तुम्हारी ही गलती होगी, ठीक है, कोई माँ बाप कोई भाई बहन ऐसे नेगेटिव क्यों हो जाएँगे, कोई तो रीज़न होगा, कोई तो कमियाँ तुम्ही में होंगी कि पूरा परिवार एकजुट होकर तुम्हारे साथ क्यों कर रहा है। तो थ्री डी का कोई इंसान थोड़े ना समझ पाएगा। अब आप देखिए सोल पर्पस कैसे होता है। अब आपने अगर बचपन से एक डिस्टॉर्टेड फैमिली देखी, आप बीइंग अ डिवाइन सोल, तो अगर आपके आप किसी की बात सुनोगे ना, आप उसको क्वेश्चन नहीं करोगे कि अरे ऐसा कैसे हो सकता है, माँ बाप कैसे नेगेटिव हो सकते हैं, पेरेंट्स परिवार कैसे नेगेटिव हो सकता है, वो तो हमारे अपने होते हैं। नहीं, आप उसको जज नहीं करोगे उस इंसान को, आप उसको समझोगे कि हाँ, क्योंकि आपको पता है कि चीज़ें ऐसी होती हैं, कार्मिक साइकिल्स ऐसे होते हैं, तो इसलिए हीलिंग का टास्क, इसलिए ये सारे अनुभव आपकी अर्ली एज में, आपके पहले के जीवन में आपको दिए जाते हैं, आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग से पहले। अब एक व्यक्ति जिसने डोमेस्टिक वायलेंस आई ही नहीं, है ना, वो डोमेस्टिक वायलेंस वाला इंसान उसके पास आ जाएगा, वो क्या उसको सलाह देगा, है ना। किताबों से रट के बताने वाली चीज़ें थोड़ी ना है ये, तो वो चीज़ें जो भुक्तभोगी बता सकता है, जिसने खुद भोगा हो उन चीज़ों से, सी थ्रू किया हो, गो थ्रू किया हो और वो निकला हो उन चीज़ों से, तब वो किसी को गाइड कर सकता है आगे। यही तो गेम है, यही तो सोल पर्पज़ है। हुँ? अपने जैसी आत्माओं को राहत पहुंचाना। अगर हमने कुछ देखा है अपनी ज़िंदगी में तो हमारे उन एक्सपीरियंस के थ्रू दूसरे लोगों को राह दिखाना, उनको कर्मा के प्रति अवेयर बनाना, उनको जीवन की सच्चाई दिखाना। कोई भी व्यक्ति जीवन में कोई सी साइकोलॉजी की पढ़ाई कर ले ऊँची से ऊँची, जब तक उसने वो चीज़ें एक्सपीरियंस नहीं करी है ना खुद ने, वो सक्सेसफुली नहीं उन चीज़ों को समझ सकता और कर सकता जितना इफ़ेक्ट। तभी तो देखो ना, हम लोग जब बात करते हैं, हम काउंसलर लोग, हम हीलर लोग जब बात करते हैं तो कैसे लोग बोलते हैं, खुद से बोलते हैं ना, आपकी बात, आपसे बात करके ही मुझे इतना अच्छा लग रहा है। मतलब हमारी अंदर वो करुणा, वो प्रेम, वो अनकंडीशनल लव वो लोग महसूस कर पाते हैं। हम मैकेनिकली नहीं समझा रहे उनको चीज़ों को, है ना, हम मैकेनिकली नहीं बता रहे उनको चीज़ों को, हम तो उनको बोल रहे हैं क्योंकि हमने वो खुद एक्सपीरियंस किया है। तो वो चीज़ इंसान को ज़्यादा इफ़ेक्ट करेगी, उसके लिए ज़्यादा वर्क करेगी, ठीक है। तो आपके लिए कौन से द्वार खुल रहे हैं? तो आपके लिए इस प्रकार के रास्ते खुल रहे हैं जहां अब कोई कार्मिक एनर्जी आपको आपके सोल पर्पस के रास्ते में रोक नहीं पाएगी, ठीक है। और कभी लोगों ने अगर आपको इग्नोर किया था ना, वही लोग अब आपके पास जब पूछने आएंगे, आपको इज्जत देते हुए, आपको आपकी आपकी आपको ब्लेसिंग्स देंगे, आपको इज्जत देंगे, है ना। तो इन्हीं कार्मिक लोगों के जिन्होंने आपको पूरा जीवन लगा दिया अपना यूजलेस फील कराने में, इनके मुंह खुले के खुले रह जाने वाले हैं। जो इनके अंदर का डेविल है ना, वो पूरी तरह से शॉक हो जाने वाला है, क्योंकि इन्होंने सपने में भी कभी नहीं सोचा था कि आप कभी अपने जीवन में संभल पाओगे। भाई अपनी ईविल शक्तियों पे बहुत यकीन था ना, ठीक है, भस्म कर देने की क्षमता रखता हो जो इंसान, वो जिसको ये यकीन हो कि एक नज़र डाल ले तो भस्म कर दे, भाई तू क्या ही, तू क्या बोलें तुझे, है ना। तो तेरी बस शक्तियों को हम तो अप्रिशिएट ही कर सकते हैं, और जो शक्तियाँ तेरे को गर्त में लेके चली गई, है ना? तो उन उन शक्तियों से बढ़कर तो क्या ही बात होगी। हम शक्तिहीन ही ठीक हैं तेरे आगे, ठीक है? तो ऐसे लोगों को जीवन में खुद से उनका कर्मा जब सर्व होता है ना, उनके लिए बहुत बुरी परिस्थिति हो जाती है, क्योंकि हम तो देखिए दुख देख चुके, तो हमें तो दुख की आदत है। इनको ना हार की आदत होती है, ना इनको दुख की आदत होती है, ना इनको मेंटली परेशानियों की, मेंटल परेशानियाँ देते हैं, खुद को तो फ्री रखते हैं ना। तो इनको पता नहीं होता कि क्या होता है किसी को मेंटल टॉर्चर देना, वो पता चलता है जब खुद पे आता है। जब खुद पे आएगा ना तो फिर बहुत तिल मिलाएँगे, फिर बहुत झक खाएँगे कि हाँ, लेकिन ये नहीं फिर भी मानेंगे, ये गारंटी दे रही हूँ आपको, फिर भी कभी ये नहीं मानेंगे। कभी किसी छूटे हुए कार्मिक के पास वापस मत चल जाना गलती से भी, क्योंकि वो प्रवृत्ति नहीं बदलेगा अपनी, वो आज नहीं तो कल फिर आपसे ईगो से ही आपसे डील करेगा और फिर आप बहुत बुरी तरह हर्ट हो जाओगे। और कई बार ऐसा भी होता है कि जब आप वापस जाओ तो आप खुद ही पीछे के सारे दरवाजे बंद कर आते हो अपने। तो आपने इंटेलिजेंट तरीके से चीज़ों को समझना है और डील करना है। आपने ऐसे नहीं करना कि ठीक है चार दिन का प्यार का दिखावा कर रहे तो अभी चलो हम ये हो सकता है ये लोग इंसान बदल गया, हम तो चल पड़े हैं। नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं, कतई यकीन नहीं करना। एक नार्सिसिस्ट का तो बिल्कुल भी यकीन नहीं करना, ठीक है ना। ये अपनी सज़ा खुद ही भुगतते हैं। देखिए एक इस लेवल तक ये हमारे विश्वास को चकनाचूर कर देते हैं कि अभी तो तुम सर भी फोड़ो तो हम भैया तुमसे फ्री हैं, है ना, अब कोई कोई रास्ता नहीं है वापसी का बाकी, ठीक है। तो यही एटीट्यूड रखना है आपने, कोई आपने वापसी का एटीट्यूड नहीं रखना है ऐसी एनर्जीज के प्रति। कोई इनको सच बात बताऊँ आपको, आपको लगता है कि आप इनको आप नहीं करेंगे, ये आपको दिखाएँगे ज़रूर ऐसा कि तुम नहीं हो तो ज़िंदगी में कुछ नहीं है, है ना, तुम आ जाओ प्लीज़ आ जाओ, ऐसा कुछ भी नहीं है। सब कुछ होता है इनकी ज़िंदगी में, मज़े कर रहे होते हैं लिटरली, और बस एक विक्टिम प्ले करने की इनको आदत होती है, सो वो करेंगे ही करेंगे। आपके लिए प्रायोरिटी होना चाहिए आपका भला, आपकी तरक्की, आपका आगे जीवन में विकास, आपका भरपूर विकास हो, आप जीवन में अच्छी चीज़ें देख, आप भी हकदार हो अच्छी चीज़ें देखने और भोगने के, है ना, तो आप भी हकदार हो। तो कब कतई भी कभी भी ये नहीं सोचना आपने कि आ, मैं इस व्यक्ति का कुछ भला कर पाऊँ, तो कोई बात नहीं, आप भला, भला करना चाहते हो ना आप, बहुत अच्छी बात है, आप ही पूरी ह्यूमैनिटी का भला करो, ठीक है। आपको डिवाइन ने ये ड्यूटी दी है, आपको इसके, इसका भला तो अपने आप ही इसने खुद ही कर लिया। आप अब थोड़ा सा डिवाइन की ड्यूटी करिए, ठीक है। बिल्कुल अपना ध्यान भटकने मत दीजिए, क्योंकि जो अपकमिंग प्रॉस्पेरिटी है ना आपकी, वो इसी बात पे निर्भर करती है कि आपका सेल्फ लव आप कितना मेंटेन रख पाते हो। और सेल्फ लव का मतलब यही है, पास्ट की कोई भी टॉक्सिक एनर्जी है तो कोई ज़रूरत नहीं है उसकी तरफ वापस जाने की।
जिसको पास्ट में कभी आपकी ज़रूरत नहीं थी उसको अब क्या ज़रूरत होगी आपकी, है ना? तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। थैंक यू सो मच दोस्तों, एंड बाय बाय।